हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का फर्स्ट सेमेस्टर का back exam form किस तरह से ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। आपको पता ही होगा B A, B S C, B com, B B A के जो प्रथम सेमेस्टर के back exam form है वो भी फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। अगर आपका थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम फॉर्म है तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, वो वीडियो आप चैनल पर जाकर देख लीजिए। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर back exam form fill करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल एग्जामिनेशन पोर्टल पर विजिट करना है। इस वेबसाइट की लिंक आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे। जैसे आप इस पोर्टल पर आ जाते हैं, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है supplementary back improvement left out practical exam form. इस वाले ऑप्शन पर ही आपको यहाँ पर क्लिक करना है। Back exam form fill करना बिल्कुल आसान है, इसमें आपको कुछ भी फिल करने की आवश्यकता नहीं होती है। केवल और केवल बस आपको अपना सब्जेक्ट चूज़ करना होता है, बाकी पूरा फॉर्म ऑलरेडी फिल किया हुआ आपको मिल जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। सबसे पहले सिलेक्ट एग्जाम टाइप में यहां पर आपको सिलेक्ट कर लेना है सप्लीमेंट्री back exam form, ठीक है। फर्स्ट वाला ऑप्शन यहां से आपको चूज करना है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट तक आज के जो लेटेस्ट अपडेट है वो पहुँच सके, सभी स्टूडेंट्स अपना जो परीक्षा फॉर्म है बैक एग्जाम का वो फिल कर सकें। इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर में आपको अपना रोल नंबर लिखना है, जो भी आपका रोल नंबर है, जिस भी रोल नंबर से आपने एग्जाम दिए। रोल नंबर लिखने के बाद आपको यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है। इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर ही यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जिससे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर, इसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर सबसे पहले सिलेक्ट डिग्री में आपका जो भी सेमेस्टर में बैक होगा वो सेमेस्टर ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। जैसे कि अभी फर्स्ट सेमेस्टर के बैक फॉर्म फिल किए जा रहे हैं तो ये फर्स्ट सेमेस्टर का यहाँ पर जो ऑप्शन है वो आपके रोल नंबर से आ चुका है। आप इसे सिलेक्ट करेंगे इस तरह से। उसके बाद लॉगिन का ऑप्शन है, आप यहाँ लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका जो back exam form है ये फाइनली लॉगिन होकर आ चुका है। इसमें आपको कुछ भी चेंजेस करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर देख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ देख सकते हैं, इनरोलमेंट नंबर देख सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। अगर हाँ मोबाइल नंबर आप चेंज करना चाहें तो मोबाइल नंबर अपना चेंज कर सकते हैं, बाकी आपको कुछ भी चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आपकी ये सारी पर्सनल डिटेल्स आपको मिल जाएगी। इसके बाद नीचे की साइड में यहाँ पर आपको आपका कोर्स, स्ट्रीम सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। आपका कॉलेज वगैरह, ठीक है। कॉलेज तो यहाँ पर शो नहीं हो रहा है फिलहाल, यहाँ पर देख सकते होंगे ये बरेली कॉलेज ही है, mjpru बरेली कॉलेज। बाकी यहाँ पर आप एक बार अपडेट पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप अगले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपनी एड्रेस डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगी। आपकी डिटेल्स ऑलरेडी फिल की हुई यहाँ पर आ रही होगी, आपको उसमें कुछ भी चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका एड्रेस चेंज हुआ हो तभी आप अपना एड्रेस चेंज कर सकते हैं। अगर आपको अपना मोबाइल नंबर चेंज करना हो तो आप यहाँ से चेंज करेंगे, ईमेल आईडी यहाँ से चेंज करेंगे, ठीक है। बाकी दोनों जगह आपको अपना जो एड्रेस है वो फिल कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ सेव पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
इसके बाद आपके सामने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ये जो पेज है ये ओपन होकर आ जाएगा। एक पासपोर्ट साइज का फोटो यहाँ पर आपको अपलोड करना है जो कि ऑलरेडी अपलोड किया हुआ आ रहा है और आपका सिग्नेचर भी आपको ऑलरेडी अपलोड किया हुआ मिल जाएगा, इस साइड में देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे। अगर आप फोटो सिग्नेचर चेंज करना चाहें तो दोबारा से अपलोड करके इसे चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें। इसके बाद आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी, जैसे कि आपका name, father name, mother name, college, कौन से कोर्स का आपका जो परीक्षा फॉर्म है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी अभी आप वर्तमान में कौन से सेमेस्टर में हैं वो भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और जब आप यहाँ नीचे आएंगे तो ये यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा ड्यू पेपर्स कोर्सेज, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है इस तरह से। उसके बाद आपको यहाँ पर व्यू पेपर्स पर क्लिक करना है, ये वाला व्यू पेपर्स आपको देखने के लिए मिलेगा इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने सारे पेपर्स आ जाएंगे जो भी आपके पेपर हैं फर्स्ट सेमेस्टर में, उसमें आप उस पेपर के आगे टिक लगाएंगे जिस पेपर में आप फेल हैं, ठीक है। जिस पेपर में आप फेल हैं उस वाले पेपर के सामने आप टिक लगा देंगे। जिस भी पेपर को आपका बैक है आपके रिजल्ट में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उस पेपर के आगे टिक लगाने के बाद आप यहाँ ऐड पेपर पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस तरह से आपको देखने के लिए मिल जाएगा selected papers have been added successfully. आप इसे ओके कर देंगे। नीचे आपने जो भी पेपर चूज़ किया वो डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी, कौन से पेपर में आपकी बैक है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको वेरीफाई पेपर्स पर क्लिक करना है। वेरीफाई पेपर्स पर क्लिक करने के बाद आपके सामने सबमिट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप फॉर्म को सबमिट करेंगे, उसकी फीस ऑनलाइन पेमेंट करेंगे। दोबारा से फॉर्म को लॉगिन करना है और यहाँ से आप अपने जो फॉर्म है उसके प्रिंट आउट यहाँ पर निकाल कर उसका कॉलेज में आपको जमा कर देना है। इस तरह से आपको अपना जो फॉर्म है उसे ऑनलाइन फिल करना है। जो भी डेट यूनिवर्सिटी की तरफ से निर्धारित की गई, निर्धारित डेट से पहले आप अपना एग्जाम फॉर्म फिल करके अपने संबंधित कॉलेज में जमा कर दें और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दें। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.